Hello guys, welcome back to my channel drama series. Part twelve तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि
तब दाफेंग फूयान को इंसाफ दिलाने के लिए और उस गांव के इलीगल कामों को रोकने के लिए उस बंदे को पकड़ने की पूरी प्लानिंग करता है जो फूयान के दादी के मौत का जिम्मेदार है, और वो पुलिस के साथ मिलकर उस बंदे के साथ एक डील करने के लिए जाता है और उसके अड्डे का पता लगाने की कोशिश करता है। तो पहले तो वो बंदा दाफेंग पर डाउट करने लगता है, लेकिन जैसे ही दाफेंग अपने पैसों का रोब झाड़ने लगता है तो उस बंदे को यकीन हो जाता है और वो दाफेंग को अपने अड्डे पर लेकर जाता है। दूसरी तरफ फूयान भी उसी जंगल में जड़ी बूटी तोड़ रही होती है कि तभी उसकी नज़र उसी गाड़ी पर पड़ती है। तो फूयान को उन लोगों पर बहुत ही गुस्सा आता है कि वो लोग फिर से गांव में इलीगल काम कर रहे हैं। तो फूयान डिसाइड करती है कि वो उन लोगों के अड्डे का पता लगा कर रहेगी और फूयान चोरी छुपे उस ट्रक में घुस जाती है। इधर दाफेंग उस बंदे के अड्डे पर पहुंच जाता है और वहां पर वो सारी चीजों की डिटेल ले ही रहा होता है कि तभी उस बंदे की नजर फूयान पर पड़ जाती है और वो फूयान को डराने धमकाने लगता है, पर फूयान भी उसके सामने डट कर खड़ी हो जाती है कि तभी उस बंदे को याद आता है ये लड़की तो दाफेंग की वाइफ है। तो दाफेंग फूयान को उन गुंडों से बचाने के लिए उसे खींचकर एक थप्पड़ मारता है और इशारा देता है कि वो यहाँ से चली जाए, यहाँ पर खतरा है।
और उसे
तो फूयान उसके इशारे को समझ जाती है और जाने लगती है, पर वो बंदा उसे जाने नहीं देता और कहता है इसे हमारे अड्डे का पता चल गया है, इसे हम इतनी आसानी से जाने नहीं दे सकते, इसे अब मरना ही होगा। और वो बंदा फूयान को पहाड़ियों पर लेकर जाता है मारने के लिए। तो दाफेंग उसे रोकने की कोशिश करता है पर वो बंदा नहीं रुकता कि तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है और उन बंदों को चारों तरफ से घेर लेती है। तो दाफेंग भी मौके का फायदा उठाकर फूयान की जान बचा लेता है और उस बंदे से लड़ने लगता है, पर इस चक्कर में वो खाइयों से नीचे गिर जाता है क्योंकि वो घायल हो चुका होता है और इस चक्कर में वो बंदा वहाँ से भाग जाता है। आगे सारी पुलिस दाफेंग को ढूंढने लगती है क्योंकि उन लोगों को दाफेंग नहीं मिल रहा होता है और फूयान बहुत ही टेंशन में होती है कि आखिरकार दाफेंग कहाँ चला गया कि तभी उसकी नज़र दाफेंग पर पड़ती है जिसकी हालत बहुत ही खराब होती है। तो फूयान अपनी मेडिसिन से दाफेंग को होश में लाने की कोशिश करती है पर वो होश में नहीं आता। तो पुलिस वाले कहते हैं मैडम आप टेंशन मत लीजिए, एम्बुलेंस आती ही होगी। तो फूयान कहती है एम्बुलेंस की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इनकी वाइफ हूँ, मैं इनका ख्याल रख लूँगी, बस आप लोग इसे मेरे घर लेकर चलिए। आगे फूयान दाफेंग की बहुत ही अच्छे से देखभाल करती है और उसे दाफेंग के लिए बहुत बुरा भी लगता है। दूसरी तरफ दाफेंग की फैमिली को जब इस बारे में पता चलता है तो वो लोग दाफेंग के लिए टेंशन में आ जाते हैं और अंकल आंटी दाफेंग से मिलने के लिए गांव भी जाने लगते हैं, पर दादाजी उन्हें रोक देते हैं और कहते हैं दाफेंग फूयान के पास है तो हमें उसे अकेला छोड़ देना चाहिए और फूयान दाफेंग को कुछ भी होने नहीं देगी और यही मौका है दाफेंग के पास फूयान को मनाने का, इसलिए हमें उन दोनों को अकेला छोड़ देना चाहिए। दूसरी तरफ हानडोंग को जब इस बारे में पता चलता है तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है क्योंकि इस क्राइम में उसके नाना भी भागीदार होते हैं क्योंकि वो भी इलीगल काम करते हैं। तो हानडोंग अपने नाना से हेल्प मांगता है कि वो उस कातिल को पकड़वाने में हमारी हेल्प करे। तो उसके नाना कहते हैं मैंने अपनी लाइफ में बहुत बुरे काम किए हैं,
अब मुझे उनका पश्चाताप करने का मौका मिला है तो मैं तुम्हारी हेल्प जरूर करूंगा। आगे हानडोंग का नाना उस कातिल को धोखे से एक जगह पर बुलाता है और पुलिस से उस बंदे को पकड़वा देता है और हानडोंग का नाना अपने आप को भी पुलिस के हवाले कर देता है क्योंकि उसने भी बहुत सारे इलीगल काम किए होते हैं, पर पुलिस वाले उसे बाइज्जत बरी कर देते हैं क्योंकि उन्होंने क्रिमिनल को पकड़वाने में उनकी हेल्प की होती है। तो हानडोंग ये सब देखकर बहुत ही खुश होता है कि उसके नाना को कोई सजा नहीं मिली। दूसरी तरफ दाफेंग को होश आ जाता है तो वो फूयान से अपने किए की माफी मांगता है और कहता है मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता। तो बेचारी फूयान दाफेंग के मुंह से ऐसी बातें सुनकर बहुत ही इमोशनल हो जाती है क्योंकि वो भी फूयान से बहुत प्यार करती है और वो भी चाहती है कि वो दाफेंग के साथ फिर से एक नई शुरुआत करे, पर दाफेंग इस बार तैयार नहीं होता क्योंकि उसने फूयान के साथ इतना कुछ गलत किया होता है जिस वजह से उसे डर लग रहा होता है कि अगर वो फिर से उसकी लाइफ में आया और फिर से उसने उसके साथ कुछ गलत कर दिया तो वो अपने आप को कभी भी माफ़ नहीं कर पाएगा। आगे फूयान दाफेंग को दादाजी के घर लेकर जाती है तो दादाजी फूयान से माफ़ी मांगते हैं और उसे अपने साथ रहने को कहते हैं, पर फूयान रहने से ना कर देती है और कहती है आज दाव का बर्थडे है इसलिए मुझे उसके पास जाना होगा। आंटी कहती है दाव का बर्थडे है और तुमने हमें बताया भी नहीं, दाव को हमारे साथ बर्थडे मनाने दो ना, उसे बहुत अच्छा लगेगा हमारे साथ बर्थडे मनाकर, प्लीज़ हमारी इतनी सी विश पूरी कर दो। तो फूयान उन्हें मना नहीं कर पाती। आगे वो लोग साथ में मिलकर दाव का बर्थडे मनाते हैं। दूसरी तरफ दाफेंग बहुत ही सैड रहता है तो यान उसे समझाने की कोशिश करता है, मुझे पता है तुमने फूयान के साथ बहुत गलत किया लेकिन तुमने अनजाने में ये सब किया है, इसलिए अभी भी तुम्हारे पास मौका है, फूयान के पास जाओ, उससे बात और उसे अपनी लाइफ में वापस ला लो, क्योंकि अगर इस बार फूयान चली गई ना तो तुम हाथ मलते रह जाओगे पर वो वापस नहीं आएगी। तो दाफेंग सीधा फूयान के पास जाता है पर वो उसे अपने साथ रहने को नहीं कहता। यान को बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि वो चाहती है कि दाफेंग उसे रोके पर दाफेंग उसे रोकता ही नहीं और बेचारी फूयान गुस्से से वहां से चली जाती है। आगे फूयान और दाओ स्टेशन पे होते हैं तो दाओ फूयान को कहता है मुझे पता है आप जीजा जी से बहुत प्यार करती हैं तो फिर आप उनसे दूर क्यों रह रही हैं, मुझे उस फैमिली में बहुत ही मजा आता है और मुझे वहीं पर रहना है, वापस चलो ना।
प्लीज वापस
तो बेचारी फूयान के पास कोई जवाब नहीं होता। वो अपने भाई को क्या बताती कि वो भी उस घर में रहना चाहती है दाफेंग के साथ, पर दाफेंग उसे रोकने की कोशिश ही नहीं कर रहा, तो वो किस मुंह से उस घर में जाकर रुके कि तभी वहाँ पर दाफेंग आ जाता है और फूयान से एक चांस मांगता है। तो फूयान कहती है ये बात तो तुम मुझे घर में भी कह सकते थे, तो यहाँ पर आने की क्या ज़रूरत थी। तो दाफेंग कहता है मैं बस तुम्हें सोचने का थोड़ा और टाइम देना चाहता था कि बाद में तुम अपने फैसले पर रिग्रेट ना करो, लेकिन अब मुझे पता है कि तुम भी मेरे साथ रहना चाहती हो, प्लीज़ मुझे एक मौका दे दो, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, अपनी लाइफ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ, मैं तुमसे अलग नहीं रहना चाहता, प्लीज़ मुझे एक मौका दे दो। तो फूयान दाफेंग के इतने अच्छे प्रपोजल को सुनकर खुश हो जाती है और फाइनली वो दाफेंग को माफ़ करके उसका साथ देने के लिए तैयार हो जाती है और फाइनली इन दोनों की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। आगे दो साल का लीप आ जाता है तो अंकल और आंटी उस कंपनी को अच्छे से संभालते हैं पर उन लोगों को वहाँ का ढेर सारा काम संभाला नहीं जाता और वो दादाजी को कहते हैं कि वो कंपनी में वापस आ जाएं और अपनी पोजीशन संभाले क्योंकि वो इतना सारा काम अकेले नहीं कर सकते। पर दादाजी बहाना बनाने लगते हैं कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए वो कंपनी में दोबारा वापस नहीं आ सकते।
इसलिए अब तुम लोगों को ही संभालना होगा। पर अंकल आंटी को पता होता है कि दादाजी कोई बीमार नहीं है, बल्कि वो अपने दोस्त के साथ घूम रहे हैं। आगे हान डोंग के नाना कहते हैं, तुम कंपनी में वापस क्यों नहीं जाना चाहते? तो दादाजी कहते हैं, वैसे भी कितनी मुश्किल के बाद मुझे ये लाइफ मिली है, मैं इतनी अच्छी लाइफ उस झमेले में क्यों पड़ूं? वैसे तुमने भी तो अपनी सारी जिम्मेदारी अपने नाती को दे दी है ताकि तुम भी आराम से अपनी लाइफ एंजॉय कर सको, तो फिर बताओ तुम मुझे क्यों कह रहे हो? और यहाँ पर दोनों दोस्त एक दूसरे की बातों को सुन सुनकर हंसने लगते हैं। दूसरी तरफ हानडोंग और फुयान दोनों ही एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं और मेडिसिन की पढ़ाई कर रहे होते हैं ताकि वो लोग कंपनी में अच्छा काम कर सके और अपने कंपनी को आगे बढ़ा सके। तो हानडोंग कहता है, कल तुम्हारी मैरिज एनिवर्सरी है, तुम दाफेंग को क्या गिफ्ट देने वाली हो? तो फुयान कहती है, चाहे मैं कोई भी गिफ्ट दूँ, हमेशा दाफेंग मुझसे दो कदम आगे ही रहता है, लेकिन इस बार मेरा पलड़ा भारी है, मैं दाफेंग को ऐसा गिफ्ट दूंगी जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं होगा और उसे ये गिफ्ट कोई भी नहीं दे सकता। तो हानडोंग कहता है, ऐसा तुम क्या देने वाली हो? तो फुयान कहती है, मैं तुम्हें बता रही हूँ, लेकिन तुम ये बात किसी को भी नहीं बताओगे, समझे? तो हानडोंग कहता है, मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा। तो फुयान कहती है, मैं प्रेग्नेंट हूँ। तो हानडोंग ये न्यूज़ सुनकर बहुत ही खुश होता है कि तभी वहाँ पर दाफेंग आ जाता है। वेल, दाफेंग और हानडोंग दोनों की ही लाइफ में सब कुछ स्टेबल हो गया होता है। ना हानडोंग दाफेंग और फुयान की लाइफ में इंटरफेयर करता है और ना ही दाफेंग हानडोंग और फुयान की लाइफ में इंटरफेयर करता है, क्योंकि उन दोनों को ही पता होता है कि फुयान की लाइफ में उन दोनों की अलग अलग अहमियत है। दाफेंग उसका पति है, उसका प्यार है, लेकिन हानडोंग उसका दोस्त है जिसने हमेशा उसकी हेल्प की है। आगे दाफेंग जाने से पहले हानडोंग को कहता है, कल हमारे घर चेयरमैन आ रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि तुम भी उस डिनर में आओ, तुम्हारी भी जान पहचान हो जाएगी। तो हानडोंग कहता है, ठीक है। अगले अगले दिन सब डिनर पे आते हैं और साथ में खूब हंसी मजाक करते हैं। तो हानडोंग के नाना जी कहते हैं, मेरी लाइफ में सब कुछ ठीक हो गया, मुझे वो सारी खुशियाँ मिल गई जिसके लिए मैं जिंदगी भर तरस रहा था, लेकिन एक खुशी अभी भी मेरे लिए बाकी है। मैं अपने नाती की शादी करवाना चाहता हूँ, लेकिन मेरा नाती तो किसी लड़की की तरफ देखता ही नहीं। मेरे प्यारे नाती, तुम कब शादी करोगे? तो हानडोंग कहता है, नाना आपको भी पता है कि मैं कितना बिजी रहता हूँ, मुझे पढ़ाई भी करनी होती है और साथ में ऑफिस भी संभालना पड़ता है, मेरे पास टाइम नहीं है लड़कियों को डेट करने का। तो उसके नाना ये सुनकर तो पूरी तरह परेशान हो जाते हैं कि तभी उधर से चेयरमैन और उसकी बेटी आती है। तो नाना जी जैसे ही चेयरमैन की बेटी को देखते हैं तो वो उस लड़की को अपने नाती हानडोंग के लिए पसंद कर लेते हैं और उन दोनों का मैच करवाने की कोशिश करते हैं। वेल, ये सारा प्लान दाफेंग का होता है, हानडोंग की लाइफ में किसी लड़की को लाना ताकि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ सके और उसे भी वो सारी खुशियाँ मिल सके जिसका वो हकदार है। वेल, हानडोंग को भी वो लड़की पसंद होती है क्योंकि उसकी शक्ल से ही पता चल रहा होता है और उस लड़की को भी हानडोंग पसंद होता है। आगे दाफेंग और फुयान अपनी एनिवर्सरी पर अपने गांव जाते हैं। वहां पर दाफेंग और फुयान अपनी दादी से आशीर्वाद लेकर वहां से चले जाते हैं और दादाजी दादी के पास डिनर करते हैं और उनसे अपनी पास्ट की सारी बातें शेयर करते हैं और खूब हंसी मजाक करते हैं। दूसरी तरफ दाफेंग और फुयान पेड़ लगा रहे होते हैं तो फुयान कहती है, मैंने तुम्हारे लिए एक सरप्राइज प्लान किया है। तो दाफेंग कहता है, चाहे तुम कितनी भी कोशिश कर लो, तुम मुझसे अच्छा सरप्राइज तो नहीं दे सकती। तो फूयान कहती है, फिर शर्त लगा लो, इस बार मैं तुम्हें ऐसा गिफ्ट दूंगी जिसके बारे में तुमने कभी भी नहीं सोचा होगा। कि तभी फूयान दाफेंग को बता देती है कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है। तो दाफेंग जैसे ये सुनता है उसकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहता और दाफेंग फूयान को गोदी में उठाकर घुमाने लगता है और यहीं पर इन दोनों की lovestory कंप्लीट हो जाती है। वेल, आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।